नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपना YouTube चैनल द village में। तो दोस्तों, forbesganj railway station पर लगातार अधिकारियों का दौरा जारी है और मंगलवार की शाम जो है डीआरएम कर्नल एसके चौधरी के नेतृत्व में जो है अधिकारियों और इंजीनियरों की टीम जो है forbesganj railway station का निरीक्षण किया। इस दौरान निर्माणाधीन फारबीसगंज सहरसा रेलखंड पर अमान परिवर्तन का सर्कुलेटिंग एरिया, स्टेशन सौंदर्यीकरण और ललित बाबू स्मारक स्थल सहित कई और कामों का जो है जायजा लिया गया, अवलोकन किया गया। मौके पर डीआरएम ने कहा कि फारबीसगंज सहरसा रेलखंड अमान परिवर्तन कार्य जो है वो प्रोसेस में है। सीआरएस निरीक्षण के बाद ही सिग्नलिंग का काम जो है वो संभव हो पाएगा, ऐसा उन्होंने कहा। और साथ ही जो प्लेटफॉर्म नंबर एक पर शेड की कमी है, उस शेड के लिए भी प्रस्ताव जो है रेलवे बोर्ड को भेजा गया है। जैसे ही मंजूरी मिलती है उसके बाद जो है शेड का काम शुरू कर दिया जाएगा। और साथ ही जो सहरसा फारबिसगंज रेलखंड है उसके ट्रैक लिंक के बारे में या फिर यार्ड में जो काम चल रहा है उसका भी निरीक्षण किया। और साथ ही साथ स्टेशन भवन का जो अवलोकन का काम चल रहा है, रंग पेंट का काम चल रहा है, उसका भी उन्होंने निरीक्षण किया। और साथ ही उन्होंने कुछ दिशा निर्देश भी दिए, क्योंकि तेईस दिसंबर को एनएफ रेलवे के महाप्रबंधक जीएम का निरीक्षण भी होना है। और साथ ही जो स्टेशन भवन के बाहर जो पार्किंग एरिया है उसको भी बढ़ाने का दिशा निर्देश दिए हैं, जिस पर जो है काम चल रहा है, जिसकी तस्वीर आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर जो है काम चल रहा है। इस, इसको तोड़ा जा रहा है और इसको जो है इस एरिया को बड़ा करने का काम चल रहा है। साथ ही साथ स्टेशन भवन का रंग रोगन का काम भी चल रहा है, क्योंकि तेईस दिसंबर से पहले ये सभी चीज़ों को जो है कंप्लीट करना है। तो कुल मिला के अगर बात की जाए तो फारबिसगंज में काम जो है वो काफ़ी तेज़ गति से चल रहा है। और आप ये वीडियो फारबिसगंज की देख रहे थे जो हमें चंदन कुमार ने शेयर किया है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक और शेयर करें, चैनल को subscribe करें। तो हम मिलते हैं आपसे किसी और अपडेट के साथ, तब तक देखते रहिए द village YouTube channel.